यादों का एक लंबा सफर रिसी कपूर छोड़ कर चले गएं। लोगों की आखों में आसू हैं, लोगों के दिल में दर्द है, तकलीफ हैं। इसलिए कि उनका चहता, उनका प्रिय हीरो उनसे हमेशा हमेशा के लिए अलबिदा कहते हुए चला गया। भारत में जितने लोग चाहने वाले थे रिसी कपूर के, उतने ही चाहने वाले कहीं पाकिस्तान में भी थे। पाकिस्तान में भी तमाम प्रसंसक ऐसे थे, जो रिसी कपूर से जुड़ा हुआ मानते थे और रिसी कपूर की कोई ऐसी फिल्म आती थी, उसे देखे बिना नहीं रहते थे। लेकिन पाकिस्तान से कहानी है एक किस्सा है और एक रिष्टा है वो रिष्टा है जेवावक्तियार से 1991 में एक फिल्म आई थी आप सभी को ध्यान होगा उस फिल्म का नाम था हिना हिना फिल्म में रिषी कपूर के साथ जेवावक्तियार ने काम किया था पाकिस्तान की ये हिरोईन रिसी कपूर के साथ काम करती है और जैसे लगता है कि जनमों जनमों का रिस्ता उनके साथ जुड़ जाता है क्योंकि जिस प्रकारते उन्होंने ट्वीट करके लिखा है भाव होकर उन्होंने अपने सवाल किये हैं अपने ज़जबातों को सम्हालने की कोशिस की है उससे ये समझ में आता है कि जैसे लगता है कि नाजाने कौन सा रिस्ता था जिवा ने कहा है ट्वीट करके कि मेरी प्रेड़ा, मेरे दोस्त और मेरे परिवार के सदश मैं आपके बिना तो जीने की कलपना ही नहीं कर सकती आपसे मैंने बहुत कुछ सीखा है काने के एक बोल भी उन्होंने लिखे कि तुम बिन जीया जाए ना यानि तुम्हारे बिना जीना मुश्किल है यादो का ये सफर जेवाब भूल नहीं पा रही है एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें उन्होंने अपने जब्शों City बात कही है और कैसे रिसी से कपूरि की सबसे बड़ी प्रसंसजद्रक थी अपने आपको जुडा हुआ मांद ही थी मु円 वो सब उन्होंने बैया अकरने की कोशिस की है लफजों में डालना बहुत मुश्किल है बट करीब से करीब अगर मैं तो होगी वो ऐसा है कि अगर आप समझे कि आपके खानदान के कोई है जो एक बहुत मौतबर उस्ताद की भी पोजिशन में है लेकिन ये भी रिष्टा है कि उनको आपका ख्याल भी है वो आपको सिखा भी रहे हैं और आप उनसे सीख भी रहे हैं ये आप बड़ी मुश्किल से जुरत करते हैं उनसे बात करने के पाकिस्तान में भी तमाम लोग हैं चाहे वो रहात फटे अलीखा हूं चाहे सोवालियक मलीक हों सोवगतर हूं तमाम ऐसे खिलाड़ी कलाकार एक्टर अलग जिन्दा दिल कलाकार अब फिर दुबारा नहीं मिलने वाला पाकिस्तान में तमाम ऐसे दर्सक भी हैं जो रिशी कपूर के जाने के बात खासे मायूस हैं